नमस्ते और स्वागत है आपका construction zone चैनल में, आपके roofingsheet के अल्टीमेट गाइड में। आज के एपिसोड में हम बाजार में उपलब्ध अलग-अलग प्रकार के जो रूफ्स है उन्हें एक्सप्लोर करेंगे और डिस्कस करेंगे कि आपके घर के लिए कौन सी roofingsheet सबसे बेस्ट रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बाजार में आपको स्टील और कलर कोटेड roofing sheets की वाइड रेंज मिलती है। सबसे पहले चर्चा करते हैं कलर कोटेड शीट्स की, जो कि फिलहाल काफी ज्यादा डिमांड में है स्टील और कलर कोटेड roofing sheets को देखते हुए। कलर कोटेड शीट्स में सबसे अच्छा ऑप्शन है टाटा ब्लू स्कोप स्टील का ड्यूराशाइन। टाटा के रेपुटेशन के साथ ये शीट्स सिर्फ घर के लिए ही नहीं बल्कि स्कूल्स, छोटे industrial shed, farming shed, godowns और भी जगहों में इनका इस्तेमाल किया जाता है। Durashine colour coated steel sheets अनेक रंगों में और अनेक डिजाइन में उपलब्ध है, जो कि आपके बिल्डिंग के रंगों से मिलते जुलते हैं। ये शीट्स न सिर्फ आपकी घर की सुंदरता को बढ़ाते हैं बल्कि रूफिंग, वॉल क्लैडिंग और अनेक जगह पर इनका एप्लीकेशन किया जाता है, जैसे कि फॉल सीलिंग और साथ में पार्टीशन के लिए ये एक उत्तम विकल्प है। ड्यूराशाइन को अलग बनाती है उसकी अनोखी मजबूती। एक बार लगाने के बाद आपको सालों तक चिंता करने की जरूरत नहीं। इसके लिए टाटा के जिंक एल्यूमिनियम कोटिंग और काफी रिसर्च के साथ डेवलप की गई इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से कोरोजन रेजिस्टेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। यानी कि आपके जो मेटल शीट होते हैं उनमें आपको जल्दी कोरोजन की समस्या दिखाई नहीं देती है। असल में ये जो ड्यूराशाइन शीट्स होते हैं ये दूसरे शीट की तुलना में तीन गुना से भी ज्यादा समय तक चलते हैं। मजबूती के मामले में भी ड्यूराशाइन शीट सबसे आगे है। ये भारी बोझ को सह सकते हैं और आश्चर्यजनक बात यह है कि गर्मियों के मौसम में भी आपका घर अंदर से ठंडा रहता है और ये शीट लगाने में भी आसान होते हैं और इनका विजुअल भी बहुत अच्छा दिखाई देता है। इन सभी कारणों के वजह से फैब्रिकेटर भी इन्हें रेकमेंड करते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे प्रकार के शीट्स की। तो पहला टाइप आ जाता है जो कि है एसी शीट्स, यानी कि एस्बेस्टॉस cement sheets. ये एक सस्ता और टिकाऊ ऑप्शन होता है, लेकिन एस्बेस्टॉस के हेल्थ रिस्क के कारण इनका इस्तेमाल कम होता है। साथ में अगर इनके ऊपर कोई चीज गिर जाती है तो इंपैक्ट के वजह से इनके ऊपर आपको जल्दी क्रैक दिखाई देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टाइप आ जाता है जो कि है जीआई शीट, यानी कि गैल्वेनाइज आयरन शीट्स। अब इन्हें जाना जाता है जंग को रोकने की क्षमता के लिए, लेकिन सही तरीके से ध्यान नहीं दिया जाता तो इनमें भी आपको ज्यादा जंग दिखाई दे सकता है। इसके बाद तीसरा टाइप आ जाता है जो कि है पॉलीकार्बोनेट शीट। घर के अंदर अच्छे तरीके से रोशनी आने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन समय के साथ इन शीट का कलर येलो हो जाता है या फिर इन शीट के ऊपर आपको क्रैक आने जैसी समस्या दिखाई देती है। और इसके बाद बारी आती है यूपीवीसी शीट की, यानी कि अनप्लास्टिसाइज पॉलीविनाइल क्लोराइड। UPVC शीट मौसम की मार को अच्छे से सह सकते हैं और ये टिकाऊ भी होते हैं, लेकिन ये थोड़े महंगे होते हैं और भारी बोझ को भी सहने की क्षमता इनमें होती है। तो अब हमने roofingsheet के बारे में जानकारी तो ले ली। अब हम ये जानते हैं कि जब भी हम roofingsheet लेने वाले हैं तो हमें कौन-कौन सी चीजों के तरफ ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है शीट की थिकनेस। आपका जो शीट होगा उसकी मोटाई उचित होनी चाहिए, यानी कि शीट ना तो ज्यादा पतला होना चाहिए ना तो ज्यादा मोटा होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है कलर कोटिंग। आपका जो शीट होगा उसका जो कलर है वो यूनिफॉर्म होना चाहिए और जो कलर होगा उसके चिपकाव के तरफ भी आपको ध्यान देना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आगे चल के वो कलर जो है वो जल्दी उखड़ जाए। और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जो कि है मटेरियल कॉम्पोजिशन।
आपका जो कोई भी उपयोग है उसी हिसाब से आपको शीट का चुनाव करना चाहिए। और पांचवा इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जो कि है ब्रांड रेपुटेशन। ये चीज आपको जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि जो कोई भी भरोसेमंद ब्रांड है उनके तरफ आपको जाना चाहिए, जिससे कि आपको आगे चल के रिजल्ट अच्छे मिले। और पांचवा पॉइंट आ जाता है जो कि है यूवी प्रोटेक्शन। खास तौर पर यह पॉइंट आपको वहां पर ध्यान में रखना चाहिए जहां अधिक प्रमाण में धूप होती है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स roofingsheet का सिलेक्शन करते समय आपके बहुत काम में आएंगे। आप अपने बजट अनुसार और आपके स्थानीय मौसम के कंडीशन अनुसार roofingsheet का चुनाव कर सकते हो। और आपको साथ में ये भी ध्यान में रखना है कि जो शीट की मोटाई है, कलर कोटिंग है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये आ जाती है कि जो ब्रांड है, ऐसी चीजों के तरफ भी आपको ध्यान देना है। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो वीडियो है आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। अगर आपके कोई सवाल है या फिर सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।